नमस्ते। ये वीडियो में नॉर्मल कान के पर्दे के बारे में, नॉर्मल कान के बारे, पर्दे के बारे में डिस्कस करेंगे। मतलब कुछ डिसीज रिलेटेड, बीमारी रिलेटेड नहीं। कान जो है तीन करके, तीन भाग करके डिवाइड कर सकते हैं। बाहर का भाग आउटर ईयर, और बीच का भाग मिडिल ईयर, और अंदर का भाग इनर ईयर। ये कान का पर्दा जो है बाहर का भाग का एक पार्ट होता है। तो साउंड कंडक्टिंग सिस्टम के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ईयर ड्रम। अभी जो कान का मिडिल ईयर है, ये बीच का पार्ट है, ये नॉर्मल काम करने के लिए इधर इसके अंदर हवा होना ज़रूरी है। हवा जो है ये ट्यूब के रास्ता पहुंचा है। ये ट्यूब जो है नाक के पीछे ये पार्ट में यहाँ से सीधा कान पहुंचेगा। जब कान का मिडिल पार्ट, बीच का भाग ठीक से काम करेगा तो ईयर ड्रम भी ठीक से काम करेगा। तो इस, ये स्लाइड देखेंगे तो आपको दो पिक्चर है, एक रियल फोटोग्राफ, दूसरा एक ड्रॉन पिक्चर। ये कान का पर्दे का रियल फोटोग्राफ है जिसमें कान देखेंगे, पर्दा देखेंगे तो एक शाइनी ग्लिसनिंग पर्ली कलर में रहेगा, और जब कान में कैमरा नहीं तो लाइट डाल के देखेंगे एक लाइट रिफ्लेक्स मिलेगा, उसका पहले का एंटीरियर पार्ट में, सामने का भाग में एक लाइट रिफ्लेक्ट भी दिखेगा। कान का पर्दा जो है उसका डायमीटर, dimensions देखेंगे तो approximately one centimetre, height one centimetre, width eight, eight millimetre approximately, almost round पर परफेक्ट राउंड नहीं है ये। और ये इसका एंगुलेशन जो 90 जैसा नहीं है, ओब्लिक रहेगा। समझो राइट कान का है, थोड़ा ऐसा थोड़ा ओब्लिक रहेगा एंगुलेशन। और इसका डिवीजन जो है, नीचे के पार्ट जो पर्ली कलर में है वो एक पार्ट है, और ऊपर का येलो जैसा ड्रॉ किया है वो दूस-, दूसरा पार्ट। दिखने में ऐसा कलर डिफरेंस, डिफरेंस नहीं है, बट ऐसा समझने के लिए मैंने ऐसा ड्रॉ किया है। और ये जो नीचे का पार्ट है उसमें तीन लेयर है, ऊपर का पार्ट है उसमें भी तीन लेयर है, बट ऊपर का पार्ट का मिडिल लेयर जो है थोड़ा वीक है। अब इसका तीन लेयर क्या है देखेंगे। ये, आ, बाहर का एक लेयर है, मिडिल का एक लेयर है, सबसे अंदर एक लेयर है। और बाहर का लेयर जो है उसमें चार लेयर है, और मिडिल का लेयर में है उसमें दो लेयर है। वो दो लेयर दो डिफरेंट लेवल पे है, मतलब बाहर का ऐसा स्ट्रेट लाइन जैसा रेडियल ऐसा सीधा नीचे आएगा, और उसके नीचे जो है सर्कुलर आएगा, इसका दोनों का बीच में ऐसा पैराबोलिक लेस जाएगा।
और सबसे अंदर का लेयर जो है मिडिल लेयर का एक पार्ट होता है, उसमें ग्लैंड्स, थोड़ा ग्लैंड्स रहेगा। और कान का पर्दा का अच्छा ब्लड सप्लाई है और साथ में अच्छा नर्व सप्लाई भी है। और कान देखने के लिए आजकल हम कैमरा यूज़ करते हैं, खुद हम भी देख सकते हैं और पेशेंट्स को टीवी मॉनिटर में बता भी सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बताना चाहता हूँ कि कान का अंदर बाहर का जो पर्दा है उसका लेयर, नया लेयर जो बनता है अंदर से बाहर माइग्रेट होता है। नॉर्मल स्किन में क्या होता है कि नीचे से ऊपर नया स्किन फॉर्म होता है, तो जब स्नान करेंगे, रब करेंगे, फ्रिक्शन के वजह से बाहर का लेयर सब चले जाएगा, नीचे का लेयर नया लेयर बन के ऊपर आ जाएगा। बट कान का पर्दा जो के, पर्दा का जो है वो अंदर से बाहर शिफ्ट होगा, नेचुरल क्लीनिंग मैकेनिज्म है। तो इधर कुछ डेब्रिस है, बाइल है, वैक्स है, ऐसा कुछ है, तो ये स्किन के माइग्रेशन के वजह से ये स्किन के साथ साथ में ये भी बाहर आ जाएगा। इसलिए हम बताते हैं कि आपको कान में कुछ भी ईयरबड्स कुछ भी डाल के क्लीन करने का कुछ आवश्यकता नहीं है, अपने आप वो सेल्फ क्लीनिंग मैकेनिज्म करके वो सेल्फ क्लीनिंग हो जाता है। तो ये हुआ नॉर्मल ईयर ड्रम का structure के बारे में। नमस्ते।